पश्चिमी जिला पुलिस के नारकोटिक्स स्क्वायड ने बिहार से लाए गए गांजे की खेप को जब्त करते हुए तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। आरोपियों में से दो शख्स खेप को लेकर पहुंचे थे और एक इसे खरीदने वाला है। इनकी पहचान रुदल, विकास व राजेंद्र के रूप में हुई है। रुदल बिहार के वैशाली जिला स्थित पहाड़पुर व विकास हवतपुर गांव का रहने वाला है। वहीं खरीददार रविंद्र रघुबीर नगर इलाके में रहता था। बरामद गांजा का वजन इकतालीस पॉइंट नब्बे किलोग्राम है। नशीले पदार्थ के तस्करों पर नकेल कसने के लिए पश्चिमी जिला पुलिस की नारकोटिक्स स्क्वायड समय समय पर अभियान चलाती रहती है। तस्करी के नेटवर्क से जुड़े बदमाशों पर नजर रखने के लिए पुलिस ने जगह जगह सूत्र तैनात किए हुए हैं। इनसे मिली जानकारियों के आधार पर पुलिस तस्करों को दबोचती रहती है। इस क्रम में पुलिस को पता चला कि रघुबीर नगर इलाके में बिहार से गांजे की खेप लाई जा रही है। प्राप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने टीम बनाई और आरोपियों को दबोच लिया। रुदल व विकास से पुलिस को पता चला कि वे वैशाली से ही खेप लेकर पहुंचे थे। पुलिस आरोपियों से यह पता लगाने का प्रयास कर रही है कि आखिर इतनी बड़ी मात्रा में गांजे की खेप को ये दिल्ली तक लेकर कैसे पहुंचे। यह भी पता किया जा रहा है कि गांजे की यह खेप कहीं ओडिशा से तो तस्करी कर पहले बिहार और फिर उसे दिल्ली तो नहीं लाया गया था। यह भी पता किया जा रहा है कि दिल्ली में गांजे की यह खेप कहां और किस तरह खपाई जानी थी। बहरहाल पुलिस सभी कोण को ध्यान में रखकर मामले की तहकीकात में जुटी है। SANSANI of INDIA team. Crime से जुड़े वीडियो देखने के लिए हमारे SANSANI of India YouTube channel को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करना ना भूलें।